हलो फ्रेंज वेलकम बैक टू माई चानल कोक वित अंजनी फ्रेंज करेले की सब्जी तो आपने बहुत बार बनाए होंगे लेकिन एक बार मेरे इस तरीके से आप करेले की सब्जी बनाएगा आपको जरूर पसंद आएगा तो फ्रेंज यहां पर मैंने लिया है आदा किलो कर लेला और उसको मैंने अच्छे से धो लिया था और मैं उसके छिलके को इस तरीके से उतार लूँगे यह देखिए मैंने इस तरीके से चिलका को हम फेकेंगे नहीं उसको भी हम बाद में इस्तेमाल कर लेंगे तो यह देखिए मैंने करेले की छिलको को उतार लिया है और अ पसंद आएगा और इससे मैं बताऊंगी कि इसकी करवाहट को कैसे कम कर सकते हैं ताकि बच्चे भी इस सब्जी को आराम से खा सकते हैं तो यह देखिए मैंने इस तरीके से इसको टुकडों में कट कर लिया है अब मैंने लिया है एक बावल इसमे मैंने डाला है करेला और उपर से मैंने डाला है नमक और थोरी से हल्दी और इसको हम मैरिनेट करके छोड़ देंगे तो यह देखिए मैंने इसे मरिनेट कर दिया है यहाँ पे मैंने लिया है तीन प्याज, दो प्याज को मैंने बारिक चौप किया है और एक बड़े प्याज को मैंने इस तरीके से बड़े टुकडों में इस तरीके से काट लिया है यहां पर मैंने लिया है कुछ मसाले जीरा, काली मिर्ज, डालचीनी, अद्रक और थोड़ी से लहसुन, इसका हम पेश्ट त्यार करके रख लेंगे, तो यहां पर देखिए, यह करेला मैंने अच्छे से वाश कर लिया था, और यहां पर एक पैन में मैंने लिया है सरसो का ते जैसे ही तेल गरम हो, इसमें करेले को डाल देना है और इसको हम कर लेंगे फ्राइ, इस तरीके से करेले की सब्जी बना की देखिएगा, आपके फामिली मेबर को जरूर पसंद आएंगे, क्योंकि यह बिलकुल अलग रेसिपी है, तो यह देखिए, करेला फ्राइ हो चुक कर लेना है, तो इनको भी मैंने अलग प्लेट में निकाल लिया, अब इसमें मैं डालूंगी थोड़ा सा और और यहां पर मैं एट करें इसमें एक इंच डाल चिनी का टुकड़ा, दो तीज पत्ता और एक चमश पंच फोरन, इससे सब्जी बहुत जादा टेश्टी बनती है, तो इन मसालों को हम थोड़े देर इस तरीकी से चला लेंगी, अब इन में से जैसे ही खुश्बू आने लेगे तो उस पी हम यहां पर डालेंगे बारिक चौप किया हुआ प्याज, प्याज को हमें भूनेंगे अच्छे से, तो यह दीखिए प्याज कलर चेंज हो गया प्याज का, तो अब हम इसको थोड़े देर ढख के पकाएंगे, थोड़े देर के बाद दीखी, यह प्याज तो बिल्कुल फ्राइ हो चुका है, यहां एट करेंगे मसाले, तो सुखे मसाले में हमने यहां लिया है, धनिया पाउडर, देर चमच, थोड़ा सा गरब मसाला, थोड़ी सी यहां पर मैंने लिया है, हल्दी पाउडर, काश्मीरी मिर्च पाउडर और आमचूर पाउडर एक चमच, आमचूर पाउडर जरूर से इस्तिमाल करिएगा, इसे करेले में थोड़ी से खटास आती है, और सबजी काफी टेस्टी लगती है, यहां पर मैंने जो अच्छे से मिक्स करके भूनेंगे यहाँ पर मुझे पानी थोड़ा कम लग रहा था तो इसलिए मैंने थोड़ा पानी और एड़ किया है और अब हम मसाले को अच्छे से बिल्कुल लो फ्लेम पे भूनेंगे मैंने इसको ढग के पकाया दो मिनिट उसके बाद मैंने यहाँ एड़ किया है नमक ध्यान रहे कि नमक हमने मेरिनेशन के सबे भी एड़ किया था तो करेले थोड़े से नमकीन तो हो ही जाते हैं तो इसलिए आप नमक अपने हिसाब से डाले तो जैसे ही मसाले फ्राई हो चुकी थे यहाँ पर मैंने देखा कि मसाले अच्छे से फ्राई हो चुकी है तो यहाँ पर मैंने एड़ किया है करेला जो हमने फ्राई करके रखा था अब इन सब को हम मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यह देखिए, यहाँ पे मैंने अच्छे से इनको मसाले में मिक्स कर लिया है फ्रिंस यह पूरी सब्जी बिल्कुल मेडियम आज पे बनाए या मेडियम टू लो आज पे बनाए तो यह देखिए, मैंने कवर हटा के देखा तो देखिए सब्जी कितनी अच्छी दिख रही है यह मसाले बिल्कुल से अच्छे से फ्राई हो चुके है तो यहाँ पे मैंने सब्जी को फिर से चला लिया है और अब हम इसमें अड़ करेंगे पानी इसमें ज़्यादा ग्रेवी नहीं रखेंगे बर थोड़े से पानी तो इसमें अड़ करना पड़ेगा ताकि मसाले अच्छे से पक जाए तो यह देखिए, मैंने इसे फिर से इस तरीके से मिला लिया है और यहां पर हम एड़ करेंगे जो हमने फ्राइ करके प्याज रखे थे उसको फिर यह प्याज बहुत टेस्टी लगते हैं जब आप करेंगे सब्जी खाएंगे इस तरीके से बना की तो यह जो प्याज का टुकड़ा जो मुम में जाएगा ना तो स्वाद सब्जी का और इसलिए प्याज को मैंने दो तरीके से कट कट करके डाला तो यहां पर मैंने दो मिनित के बार धकन हटा के इसको फिर से इस तरीके से उलट पलट लिया है तो यह देखिए प्रिंस करेली की चटपटी सब्जी बनके हो गई है तयार अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ है तो प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करें थैंक्यू फोर वाचिंग